तो रामपुर मथुरा क्षेत्र के गोंडा देवरिया ग्राम पंचायत में पहुंचे हैं, जो कि जनपद सीतापुर का और बाराबंकी का बॉर्डर पे ये सिख नगर इसको बोलते हैं और गुरुद्वारे पे इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ जो है सुखबीर सरदार सिंह मौजूद हैं। देवी देवताओं की पूजा करते हुए तो आपने बहुत ही सुना होगा, लेकिन जो ये लोग, जो सिख लोग जो पूजा पाठ करते हैं, किस तरीके से अपने गुरुओं की पूजा करते हैं, अपने गुरुओं को याद करते हैं, तो इसी सिलसिले में बातचीत करेंगे। और यहाँ पे जो है बड़ी धूमधाम से जो है भंडारा किया गया है, साल में तीन चार बार तो यहाँ पर इस गुरुद्वारे में भंडारा किया जाता है। अच्छा, आज जो भंडारा आपने किया है किस उपलक्ष्य में किया है?
आज जो है हमने एक महीने पहले जब चैत की संक्रांति थी, जिस दिन चैत का महीना लगा था, तो गुरु ग्रंथ साहब का सहज पाठ उसको हम लोग बोलते हैं, जिसको धीरे धीरे पढ़ना होता है, तो सहज पाठ आरंभ किया था। आज उसकी समाप्ति हुई है। आज हमारे पांचवें गुरु गुरु अर्जन देव जी, जिन्होंने मतलब शहादत दी थी हिंदू धर्म के लिए, उनका आज जो है प्रकाश उत्सव दिन है उनका, आज के दिन उनका जन्म हुआ था।
अच्छा अच्छा।
हाँ, तो उनके उपलक्ष्य में।
अच्छा, आप अपने गुरुओं को याद करते हैं, गुरुओं की पूजा करते हैं और जैसे देखते हैं कि कभी कोई देवी देवी देवताओं के मंदिरों में पूजा करते हैं, लेकिन आप लोग अपने गुरुओं को याद करते हैं क्योंकि लोग मानते हैं कि अपने माँ
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये जो गुरु ग्रंथ साहब है, इसको सर्व सांझी गुरबाणी बोला जाता है।
अच्छा।
इसमें छः गुरु हमारे, दस गुरु हुए ना साहिबान, छः गुरु और तेईस भक्तजन, ग्यारह भाट और चार गुरु सिखों की गुरबाणी इसमें दर्ज है।
हम्म। अच्छा।
ये इकतीस रागों में लिखा हुआ है गुरु ग्रंथ साहब। इसमें जैसे मान लीजिए आपके कबीर जी, नामदेव जी, ये छींबा जात के थे, कबीर जी जुलाहा थे, रविदास जी चमार बिरादरी के थे, सबकी गुरबाणी इसमें दर्ज है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
नामदेव छींबा बहुत छोटी जात होती है। और एक सदना कसाई हुआ है, वो भी मुसलमान था, वो मतलब कसाई को तो आप समझते हैं ना, उसकी भी गुरबाणी इसमें दर्ज है।
हम्म हम्म।
फरीद जी मुसलमान थे, शेख फरीद, उनकी भी गुरबाणी दर्ज है। इसमें ऐसा नहीं है कि हम ही अब हमारे गुरुओं की गुरबाणी दर्ज है, इसमें सब भक्तजनों की, सब हिंदू ही हुए हैं, जैसे नामदेव जी थे, कबीर जी थे और सदना जी थे। तो इस तरीके से जो है तेईस भक्तजन, छः गुरु, ग्यारह भाट हुए। भाट भी जो है ये बहुत बड़े भक्त हुए हैं, इनकी भी गुरबाणी इसमें दर्ज है।
अच्छा, ये गुरुद्वारा कब से यहाँ पर है मतलब?
तो इसी गुरु ग्रंथ ये हमारे हिसाब, ये शायद सन छिहत्तर सतहत्तर में नींव रखी गई थी इसकी, और अस्सी में इसका उद्घाटन हुआ था।
हम्म। अच्छा, सबसे बड़ी एक बात हम आप लोगों में देखते हैं कि सबसे अलग-अलग घर रहते हैं काफ़ी दूर-दूर पर, क्योंकि आप लोग कस्बे में बहुत कम देखे होंगे और कम देखे ही नहीं होंगे, तो सबसे बहुत ही बिल्कुल अलग तरीके से आप लोगों के बिल्कुल साइड किनारे में घर होते हैं।
हम्म।
तो ये सब, ये उद्देश्य जो है ये समझ में नहीं आता है लोगों में कि जहाँ पे देखो जो पंजाबी के घर होते हैं वो बिल्कुल किनारे साइड में क्यों होते हैं?
इसके बहुत फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये कि किसी के साथ ना कोई नाली का झगड़ा, ना किसी का किसी जानवर का झगड़ा, ना किसी बच्चों का झगड़ा।
अच्छा।
नंबर एक। दूसरा नंबर ये है कि खेत में हमारा घर है और पूरा प्लाट में घर बना हुआ है किनारे, अगर ट्यूबवेल घर पे लगा है, बत्ती आ गई तो औरतें हैं वो भी चालू कर देंगी।
हाँ हाँ।
किसी से कोई झगड़ा झंझट नहीं, अपना एकांत खेत में बनाया है। खेत
अच्छा यहाँ पे यहाँ पे कितने साल से आप रह रहे हैं?
हम यहाँ सन इकहत्तर में आए थे पिताजी वगैरह। हम यहाँ आकर के पाँचवीं क्लास में पढ़े हैं। सन इकहत्तर में पिताजी आए थे। ये सत्तर में पिताजी रिटायर हुए थे आर्मी से और सन इकहत्तर में यहाँ हम लोग आए थे। जब बहुत बड़ी बाढ़ आई थी तब हम लोग यहाँ आए थे।
आप आप मतलब करते क्या हैं? किस तरीके से राजनीति में हैं या फिर समाज सेवा में?
जब यहाँ आए तो हम लोग ने किसानी करना शुरू किया।
हम्म
फिर जो है हम लोग तो ज़्यादा पढ़ नहीं पाए, यहाँ कोई स्कूल था नहीं।
हम्म
लेकिन बेटा जो बड़ा वाला साइंटिफिक ऑफिसर है वो भाभा में नौकरी करने के बाद उसने रिजाइन किया।
हम्म
अब वो प्राइवेट नौकरी कर रहा है, उसमें मेड एकेडमी कंपनी में पढ़ा रहा है।
हम्म हम्म।
और पिताजी आर्मी से रिटायर होकर यहाँ आए थे तो हम लोग तो खेती ही करते हैं, अब समाज सेवा करते हैं। हमारे भारतीय सिख संगठन में हम तहसील के अध्यक्ष हैं अपनी के।
अच्छा अच्छा।
हाँ हाँ और मतलब नहीं, किसान यूनियन नहीं, भारतीय सिख संगठन अलग अलग है।
किसान यूनियन के? अच्छा सिख संगठन के जो है।
सिख संगठन के हम अपनी तहसील के अध्यक्ष हैं।
अच्छा अच्छा।
और हमारे संगठन का उद्देश्य ये है कि जो गरीब कम।